Hello students, BSc part first के पिछले वीडियो में अपने पढ़ा था इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तत्वों के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरने से संबंधित तीन नियम। आज हम उन नियमों का उपयोग करते हुए कैसे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरना है वो सीखेंगे। सबसे पहला अपना एग्जाम्पल आता है हाइड्रोजन का। तो हम देखते हैं कि हाइड्रोजन जो है उसमें एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो सबसे पहले उस उपकोष में भरना है जो कम एनर्जी का हो, और कम एनर्जी का उपकोष कौन सा होता है? वन एस। तो एक इलेक्ट्रॉन हम वन एस में भर देंगे। अब हम बात करते हैं हीलियम की। तो इसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो एस कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन जा सकते हैं, तो दूसरा भी वन एस में भर देंगे, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा वन एस टू। अब लिथियम में देखेंगे तो वन एस टू के बाद टू एस में जाएगा, टू एस वन। इसी प्रकार हम आगे एक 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 कर, करते बढ़ते जाएंगे। अब अगर हम अगला एग्जाम्पल लें जैसे सोडियम, तो सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है। सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? ग्यारह। तो हम पहले लिखेंगे वन एस टू, फिर टू एस टू, फिर टू पी में भरे जाएंगे। टू पी में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? छः। छः इसमें भर दिए तो छः और चार दस भर चुके हैं। ग्यारहवां इलेक्ट्रॉन अब थ्री एस में जाएगा, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बन जाएगा one S two, two S two, two P six, three S one. अब इसको हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। जो हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन वगैरह जो नोबेल गैसेज होती है उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख देते हैं ब्रैकेट में, और आगे उसका आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख देते हैं। जैसे नियॉन का कितना होता है? One S two, two S two, two P six. तो सोडियम का जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं तो टू पी सिक्स तक का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है उसको हम नियॉन को ब्रैकेट में लिख देते हैं, जिसका मतलब होता है कि, और उसके आगे लिख दिया थ्री एस वन, तो इसका मतलब ये हुआ कि थ्री एस वन से पहले जो है वो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नियॉन जैसा है और आगे का हमने लिख ही दिया थ्री एस वन। ठीक इसी प्रकार स्कैंडियम का देखें तो <clears throat> scandium के अंदर हम पहले से ही क्या करेंगे, आर्गन अट्ठारह, अठारह तक का तो आर्गन ब्रैकेट में लिख के हम लिख, हमने लिख दिया, यानी ये थ्री पी सिक्स तक का हो गया। थ्री पी के बाद कौन आएगा? थ्री डी और फिर फोर एस आएगा। तो पहले फोर एस में दो इलेक्ट्रॉन भरे जाएंगे, फिर थ्री डी में। हम लिखने में हम थ्री डी को फोर एस से पहले लिख देते हैं, लेकिन भरा पहले कौन जाता है? Four S. ठीक इसी प्रकार टाइटेनियम आ जाएगा, फिर वेनेडियम आ जाएगा, यानी डी में एक एक इलेक्ट्रॉन बढ़ता जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं तो क्रोमियम का थ्री डी फाइव हो जाता है, ना कि थ्री डी फोर। ये एक्सेप्शनल केस है। यहाँ ये अर्धपूरित हो गया थ्री डी में, डी में पाँच दस इलेक्ट्रॉन होते हैं पूर्ण पूरित में, तो डी फाइव का मतलब हो गया ये अर्धपूरित हो गया, हाफ फील्ड हो गया। तो हम जानते हैं कि हाफ फील्ड और फुली फील्ड जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है उनकी स्टेबिलिटी कुछ ज़्यादा होती है। तो हमें बेसिकली भरने का जो तरीका है वो सभी एलिमेंट्स के लिए यही रहेगा। हमें ध्यान रखना है नोबेल गैसेज का, उनके आधार पर हम आगे वाले भर सकते हैं। तो नोबेल गैसेज जो है पी ब्लॉक में आती है, सबसे अंतिम अठारहवें वर्ग में रखी गई है। हीलियम दो, दो नंबर पे यानी परमाणु क्रमांक दो है इसका, फिर नियॉन दस पे, फिर आर्गन अठारह, क्रिप्टॉन छत्तीस, जीनॉन चौवन और रेडॉन एटी सिक्स। इनके आधार पर इसके आगे वाले भरे जाते हैं। जैसे आर्गन के यानी अठारह के बाद वाले आर्गन का लिख के लिखते हैं हम, फिर छत्तीस के बाद वाले लिखने हैं तो क्रिप्टॉन का लिख के लिखते हैं, ठीक इसी प्रकार। अब कुछ एक्सेप्शंस हैं इसमें, वो हम देखते हैं। जैसे एक तो क्रोमियम का देख लिया हमने, ठीक ऐसे ही डी ब्लॉक में काफ़ी एक्सेप्शंस है, मोलिब्डेनम में भी है, टंगस्टन भी है, कॉपर उसी जैसे थ्री डी सीरीज़ का ही क्रोमियम के बाद कॉपर में थ्री डी नाइन होना चाहिए था, थ्री डी टेन हो जाता है, यानी फोर एस का एक इलेक्ट्रॉन डी में आ जाता है, ये पूर्ण पूरित का कारण हो गया। इनमें अधिकांश में यही लॉजिक लगता है कि पूर्ण पूरित और अर्धपूरित इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अधिक स्थायी होते हैं। अब इनके स्थायित्व का कारण क्या है, अब देखते हैं हम। या दो कारण होते हैं, एक तो सममित, ऐसा होने से इनमें सिमेट्री आती है और सिमेट्री हमेशा स्थायित्व लाती है। दूसरा है इसमें एक्सचेंज एनर्जी का ज़्यादा होना। जैसे मैं एक एग्जांपल, जैसे क्रोमियम वाला एग्जांपल यहाँ दिया हुआ आपके सामने, अगर मैं दो तरीके से लिखूँ कि छः इलेक्ट्रॉन टोटल बढ़ने अपने को लास्ट में, आर्गन अठारह के बाद क्रोमियम चौबीस से छः और बढ़ने, अगर मैं फोर एस में दो भरूँ डी में चार भरूँ, एक तरीका ये होता है। दूसरा जो इसका सही विन्यास है वो क्या है, डी फाइव और फोर एस वन। तो फोर डी फोर वाले में अगर हम देखें तो कुल मिला के छः विनिमय हो सकते हैं, यानी पहला इलेक्ट्रॉन तीनों के साथ विनिमय करेगा, दूसरा अगले दो के साथ करेगा, पहले का तो हम काउंट कर ही चुके हैं, फिर उससे अगला एक, एक ही विनिमय कर पाएगा, तो तीन दो पाँच और एक छः विनिमय हो सकते हैं। और जितनी बार ये एक एक्सचेंज करते हैं उतनी बार एनर्जी रिलीज होती है, जिसको हम कहते हैं एक्सचेंज एनर्जी। अब अगर डी फाइव होता है तो दस विनिमय हो जाते हैं। तो इलेक्ट्रॉन का जितने ज़्यादा विनिमय होंगे उतनी ज़्यादा विनिमय ऊर्जा, विनिमय ऊर्जा होती है निकलने वाली ऊर्जा, और निकलने वाली ऊर्जा का मतलब हो गया कि उस सिस्टम की एनर्जी कम हो गई, यानी स्टेबिलिटी आ गई। तो ये कारण होता है कि अर्धपूरित और पूर्णपूरित कक्षकों का स्थायित्व अधिक क्यों होता है। तो इसके दो कारण हो गए, एक तो सममिति और एक इनकी विनिमय ऊर्जा का अधिक होना।
अब हम <clears throat> इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के रूप यानी कितने तरीके से हम लिख सकते हैं वो मैं बात कर रहा हूँ। सबसे पहला तो आता है एक ओपन पूरा तरीके से लिखना। जैसे हम आयरन का एग्जांपल यहाँ ले रहे हैं तो आयरन आता है 26 नंबर पे, तो अपने को 26 इलेक्ट्रॉन भरने हैं। वन एस में दो भरे जाएँगे, फिर टू एस में, फिर टू पी, फिर थ्री एस, थ्री पी में फिर सिक्स हो जाएगा, फिर फोर एस और फिर थ्री डी में सिक्स। इस तरह से हमने पूरा लिख दिया। इसी को हम संघनित यानी कंडेंस्ड फॉर्म में भी लिख सकते थे, यानी आर्गन तक का यानी थ्री पी सिक्स तक का हम एक साथ लिख देते आर्गन को ब्रैकेट में लिख कर। तो इसका मतलब ये होता कि ये <clears throat> आर्गन 18 को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी 18 इलेक्ट्रॉन तो जैसे आर्गन में भरे गए हैं वैसे ही हैं, उसके आगे वाले जैसे फोर एस में दो है और थ्री डी में छः है, तो वो हमने लिख के बता दिया। अब यहाँ एक चीज़ और आती है कि सबसे जो आउटर मोस्ट कक्षक है या उपकोष जो है उसको आउटर मोस्ट सेल कहते हैं, यानी बाह्यतम कोष, उसे संयोजी कोष भी कहते हैं, उसे अंतिम कोष भी कहते हैं, अल्टीमेट सेल भी कहते हैं। उसे हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं इन जनरल। उसके अंदर वाला जो है उससे यानी एन की वैल्यू एक कम, यानी एन माइनस वन सेल जो है उसको हम कहते हैं पेनल्टीमेट सेल या प्री वैलेंस सेल, और उससे कम वाला है वो उसको कहते हैं प्री पेनल्टीमेट सेल, पूर्व उपात्य कोष। तो ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखने का अपना तरीका रहेगा। अब एक चीज़ और देखनी है, हमने जैसे आयरन का पूछ लिया, अब आयरन टू प्लस का पूछ ले तो, तो हमें क्या करना है, कितने इलेक्ट्रॉन है वो भरने हैं। तो आयरन में 26 होते हैं और टू प्लस चार्ज आ गया, इसका मतलब दो इलेक्ट्रॉन बाहर निकल गए तो ही तो टू, टू प्लस आया है, तो चौबीस इलेक्ट्रॉन भरने हैं। अब <clears throat> फोर एस टू था तो फोर एस जीरो हो जाएगा, थ्री डी सिक्स तक सेम वैसा का वैसा भरना, दो कम कर दो। अब आयरन प्लस थ्री का भरना है तो डी में से एक और कम कर दो, थ्री डी फाइव हो जाएगा, बाकी सेम रहेगा आर्गन तक का। ठीक इसी प्रकार क्लोरीन का अगर हम देखें तो one S two, two S two, two P six, three S two, three P five होगा। अगर क्लोरीन माइनस वन का बनना है तो हम जानते हैं कि क्लोराइड आयन क्लोरीन से कैसे बनता है, ऋणायन कब बनता है, जब उस परमाणु में इलेक्ट्रॉन जुड़े, और धनायन कब बनता है, जब उसमें से इलेक्ट्रॉन निकले। तो क्लोरीन में एक इलेक्ट्रॉन ऐड हो गया तो वो क्लोराइड आयन बन गया, तो एक इलेक्ट्रॉन बढ़ा दो, सत्रह की बजाय अठारह कर दो। अगर क्लोरीन में थ्री पी फाइव था तो क्लोराइड आयन में थ्री पी सिक्स हो जाएगा। तो इस तरह से हम आयनों के भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख सकते हैं। तो ये था अपना इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब यहाँ अपने को ध्यान क्या रखना है कि <clears throat> अगर हम ब्लॉक फॉर्मेशन में लिखते हैं तो जब तक एक एक इलेक्ट्रॉन सभी उपकोष में नहीं आ जाए तब तक युग्मित नहीं करवाने हैं। और वैसे हम कंटिन्यू लिखते हैं, जैसे थ्री पी फाइव लिख दिया, फोर लिख दिया, तो उससे तो क्या ये तो पता नहीं चलता कि कौन से में दो है कौन से में एक है। तो ये अपना आज का टॉपिक था इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, उन तीनों नियमों को ध्यान में रखते हुए।
आज के लिए इतना ही, बाकी अगले वीडियो।